दोस्तों, सही मैनर में चॉइस फिल करना बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इससे कम मार्क्स वाले स्टूडेंट को भी अच्छी कॉलेज मिल जाती है। अगर आप सही मैनर में चॉइस फिल नहीं करते हैं तो अच्छे मार्क्स होते हुए भी अच्छी कॉलेज नहीं मिल पाती है। तो मैं आपको इस वीडियो में step by step choice fill का प्रोसेस बताऊंगा और इसमें स्टूडेंट को आने वाली प्रॉब्लम के बारे में भी बताऊंगा। इससे पहले मैंने रजिस्ट्रेशन का step by step video बना दिया था, अगर वो आपने नहीं देखा है तो वो देख लें। इस वीडियो में हम चॉइस फिल का step by step process जानेंगे। तो सबसे पहले आपको कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, रोल नंबर और पासवर्ड फिल करके आप में सबमिट करना है। ये आपको रजिस्ट्रेशन के टाइम में मिल गए होंगे। तो जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन के टाइम पर जो आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड मिला है वो डाल के, रोल नंबर और पासवर्ड डाल के सबमिट करेंगे तो इस प्रकार का चॉइस फिलिंग के लिए ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। अब इसमें सबसे पहले home, candidate login, choice, lock print choice, unlock choice, reset registration, change password और लॉग आउट के टैब से इन टैब्स के बारे में हम बारी बारी से जानेंगे। तो होम और कैंडिडेट डिटेल का तो आपको पता ही है, कैंडिडेट डिटेल में सारी कैंडिडेट डिटेल आ जाती है। चॉइस फिलिंग के लिए हमें जो इंपॉर्टेंट है वो चॉइस का बटन इंपॉर्टेंट है। तो अभी इसमें कोई से भी चॉइस फिल नहीं की हुई है तो जीरो चॉइस दिखा रहा है और ये अनलॉक्ड यानी कि अभी आप चॉइस फिल कर सकते हैं इसमें। तो इसमें आपको चॉइस फिल करने के लिए चॉइस के थर्ड नंबर टैब पर क्लिक करना है। तो जैसे ही थर्ड नंबर टैब पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको चॉइस अवेलेबल के टैब दिखाई देगा, चॉइस फिलिंग का टैब दिखाई देगा, चॉइस इंटरचेंज का टैब दिखाई देगा, चॉइस मूव का और चॉइस डिलीशन का दिखाई देगा। तो सबसे पहले आपने चॉइस अवेलेबल पर क्लिक करेंगे आप, तो आपकी कैटेगरी के लिए जितनी भी सीट अवेलेबल हैं वो यहाँ पर दिखाएगा आपको टोटल सीट। ये टोटल अवेलेबल चॉइस दिखा रहा है। यहाँ स्टूडेंट को काफ़ी कंफ्यूज हो रहा है कि उनको सीटें कम दिखाई दे रही हैं। तो मैं आपको बता दूं कि जो कैंडिडेट जिस कैटेगरी में है उसके लिए, उस कैटेगरी के लिए जितनी अवेलेबल सीट है वो ही इसमें दिखाएगा। जैसे मान लो कोई एससी कैटेगरी का कैंडिडेट है और उसको एम्स की जो सीट है वो उसके लिए कम दिखा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि एक तो उसकी एससी की खुद की कैटेगरी की सीट दिखाएगा और एक वो जनरल की सीट के लिए एप्लीकेबल है तो जनरल की दिखाएगा, तो उसको दो सीट दिखाएगा, ये दोनों का टोटल दिखाएगा।
अगर कोई जनरल कैटेगरी का है तो जितनी जनरल की सीटें हैं वो जनरल की सीटें यहाँ अवेलेबल चॉइस में दिखाएगा। अगर कोई एसटी कैटेगरी का तो जितनी एसटी की सीटें हैं और जनरल की सीटें, क्योंकि वो जनरल की सीट पर भी एप्लीकेबल है तो वो दोनों प्रकार की सीट दिखाएगा। तो अगर जिन स्टूडेंट को कंफ्यूज हैं, जो स्टूडेंट कंफ्यूज है वो ये जान लें कि यहाँ जो उसकी कैटेगरी फिल की हुई है उस कैटेगरी की अवेलेबल चॉइस दिखाता है। अब इसके बाद में हम बात करें आगे चॉइस फिलिंग वाले टेप पर। चॉइस फिलिंग वाले टेप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमें राइट लेफ्ट साइड में जितने भी चॉइस अवेलेबल हैं वो दिखाएगा और राइट साइड में जो हमने चॉइस फिल की है वो दिखाएगा। अब यहाँ चॉइस फिल करने के लिए ऊपर सर्च का बटन है, उसमें किसी भी स्टेट के आप पहले डालना चाहते हैं तो उस स्टेट का नाम फिल करें, उसके बाद में आप वो स्टेट की चॉइसें आ जाएंगी, वो उसके प्लस के निशान पर क्लिक करके आप वो चॉइस फिल कर सकते हैं। नहीं तो ये सारी एक साथ दी हुई हैं, एक एक करके यहां से भी आप चॉइस फिल कर सकते हैं। मैं यहां पर स्टेट मैंने मान लो दिल्ली डाल दिया तो दिल्ली की जितनी भी मेरे लिए अवेलेबल चॉइसेज हैं यहां दिखाई देंगी। प्लस के निशान पर मैं क्लिक करके आगे उनको फिल कर देता हूं। जैसे इसमें दिल्ली में मेरे को सबसे पहले दिल्ली एम्स करना है तो एम्स सीट नीचे नीचे लिखा है, इसके प्लस के निशान पर मैं क्लिक करूंगा तो एम्स दिल्ली आ जाएगा। तो इस प्रकार से मैं चंडीगढ़ यहाँ फिल करूंगा तो चंडीगढ़ की कॉलेज आ जाएंगी। इस प्रकार से राइट साइड में आपकी चॉइस फिल की हुई कॉलेजें आएंगी और लेफ्ट साइड में प्लस के निशान पर आप क्लिक करते जाएंगे तो वो राइट साइड में आपकी चॉइस फिल होती जाएंगी। इस प्रकार से राजस्थान की मैं मान लो ऐसा मैं जयपुर फिल करना चाहता हूं तो राजस्थान मैंने यहाँ सर्च बॉक्स में डाल दिया। इसके बाद एसएमएस जयपुर के प्लस के निशान पर क्लिक करूंगा तो वो राइट साइड में चॉइस आ जाएगी। इसके बाद में अगर मैं मणिपाल डालना चाहता हूं, अभी जिन कैंडिडेट ने ऑल इंडिया कोटा और डीम्ड के लिए दोनों के लिए अप्लाई कर रखा है तो उसको यहाँ डीम्ड की सीटें भी दिखाई देंगी, ऑल इंडिया की सीटें भी दिखाई देंगी। तो मैंने डीम्ड के लिए भी करना है तो यहाँ पर डीम्ड में जैसे मान लो मेरे को मणिपाल डालना है, मणिपाल मैंने सर्च बॉक्स में डाला तो यहाँ मणिपाल की जितनी भी कॉलेजें हैं वो दिखाई देगी। यहाँ से प्लस के निशान पर क्लिक करूंगा तो वो चॉइस में चली जाएंगी। तो इस प्रकार से आप चॉइस फिल कर सकते हैं इसमें। अब इसके लिए आपने क्या करना है, अगर आप एक बार चॉइस फिल कर दी तो ये सारी फिल की हुई चॉइसें राइट साइड में आ जाती हैं। इन राइट साइड से आपको चॉइस को अप या डाउन करना है। जैसे कोई चॉइस दो नंबर पर है और उसको एक नंबर पर लाना है तो यहाँ पर इसमें मूव अप लिखा है और एरो का निशान दिया गया है ऊपर की तरफ में, उससे क्लिक करते जाएंगे तो वो चॉइस ऊपर होती जाएगी। इसमें मूव डाउन लिखा है, इस पर डाउन का निशान दिया गया है तो उस पर क्लिक करते जाएंगे तो वो चॉइस डाउन होती जाएगी। यानी कि जिस कॉलेज को आपने डाउन करना है तो डाउन वाले एरो पर क्लिक करना है और उससे चॉइस को अप करना है तो अप वाले एरो पर क्लिक करना है। आगे डिलीट का निशान है, अगर किसी चॉइस को आपको डिलीट करना है तो डिलीट के निशान पर आप क्लिक करके उस चॉइस को डिलीट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से चॉइस को ऊपर या नीचे कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। इसके बाद में इसको क्या करना है, आपने सेव करना है। तो सेव करने पे एक लीव का ऑप्शन आता है, इसमें काफी डाउट्स आते हैं काफी स्टूडेंट्स को। तो आपने save and go to home पर क्लिक करेंगे, लीव का ऑप्शन आएगा तो वो चॉइस सेव हो जाती है। तो आपने यहाँ आगे save and go to home पर क्लिक करके लीव पर क्लिक करेंगे तो ये चॉइस सेव हो जाएंगी। तो जैसे ही चॉइस सेव हो जाएंगी उसके बाद में ये लिखा हुआ आएगा कि आपने कितनी चॉइसें भरी हैं, उसका यहाँ पर फिगर लिखा हुआ आएगा। इसके बाद में फिर अगर आपको दोबारा चॉइस में जाना है, इसमें यहाँ भी बटन दिए गए हैं चॉइस इंटरचेंज के। चॉइस इंटरचेंज का बटन दिया गया है, चॉइस मूव का दिया गया है और चॉइस डिलीट का दिया गया है। तो ये तीन बटन के बारे में मैं पहले बता चुका हूँ, वहां से भी आप एरो पर अप डाउन करके कर सकते हैं। अगर यहां से भी करना चाहें तो इसमें ऑल चॉइस लिखा है, मूव टू लिखा है, तो इसमें इन चॉइसों को किसी एक के ऊपर नीचे करना है तो इसको आप कर सकते हैं। तो ये इस प्रकार से चॉइस आप फिल कर सकते हैं। तो ये तो हो गया आपकी चॉइस से फिल करना। अब मैं आपको यहाँ एक प्रोसेस बता देता हूं। इसमें क्या होता है कि काफी स्टूडेंट को ये डाउट है कि अगर हमने टॉप की कॉलेज पहले दे दी, अगर हमने टॉप की कॉलेज पहले दे दी और उससे लोअर कॉलेज बाद में दी है तो हमें अलॉट कौन सी होगी। तो इसमें क्या है, जैसे मान लो किसी स्टूडेंट के 590 मार्क्स हैं या 610 मार्क्स हैं, उसने सबसे पहले एम्स दिल्ली दे दिया तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। आ, सबसे पहले कंप्यूटर, जैसे मैंने यहाँ चॉइस दे रखी है AIIMS Delhi, Maulana Azad, VMMC, UCMS, Lady Hardinge, RML और बीएसए और एनडीएमसी, इस प्रकार से चॉइस दे रखी है। अभी कंप्यूटर ये चॉइस किस प्रकार से आपको सीट कैसे अलॉट करेगा, ये देखेगा कि सबसे पहले एम्स आपके नंबर आने तक एम्स दिल्ली में अगर सीट वैकेंट है तो एम्स दिल्ली की सीट मिलेगी, अगर मौलाना आजाद की सीट वैकेंट है तो वो मिलेगी। इससे ऐसे कंप्यूटर नीचे आता जाएगा और जहां उसको सीट खाली मिलेगी, जैसे मान लो एनडीएमसी से पहले वाले इन कॉलेजों में सीट खाली नहीं है और एनडीएमसी में सीट वैकेंट एक सीट, तो वो आपको मिल जाएगी। अगर किसी स्टूडेंट आपसे नीचे रैंक का स्टूडेंट है, उसने एनडीएमसी एक नंबर पर दे रखा है और आपने एनडीएमसी आठ नंबर पर दे रखा है, तो पहले आपको ही अलॉट होगी, चाहे आपने आठ नंबर पर दे रखा हो, क्योंकि आपके रैंक पहले है। तो इस प्रकार से प्रोसेस है इसमें, क्योंकि इसमें काफी स्टूडेंट ऐसे कंफ्यूज में होते हैं कि हमारे मार्क्स कम हैं तो हम एम्स दिल्ली देंगे तो क्या पता हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
आप एम्स दिल्ली को पहले दे सकते हैं। अगर किसी स्टूडेंट के 611 मार्क्स है, अगर वो भी एम्स दिल्ली देता है तो भी उसमें कोई फर्क नहीं है। फर्क यही प्रेफरेंस इसलिए दिया जाता है कि आप अपने नंबर पर इस कॉलेज को पहले लेना चाहते हैं। आपसे नीचे वाले को चाहे उसने कितने नंबर पर दिया हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अपने प्रेफरेंस, अपने नंबर पर इस कॉलेज को इतने नंबर पर लेना चाहते हैं, पहले ये लेना चाहते हैं, बाद में ये लेना चाहते हैं। तो पहले वाली सीट अगर खाली मिलेगी तो आपको मिल जाएगी, नहीं तो नेक्स्ट में आपको नेक्स्ट सीट मिल जाएगी। तो ये प्रोसेस है इसका। अब हम इसके नेक्स्ट टैब के बारे में बात करें, लॉक प्रिंट चॉइस और अनलॉक चॉइस। इसमें आपको अभी कुछ भी नहीं करना है। चॉइस जो आपने फिल की है उसको लॉक नहीं करना है। ये लॉक होंगी दो तारीख को, दो तारीख को सात बजे के बाद में ऑटोमेटिक लॉक हो जाएंगे। अगर आपने लॉक करना है तो दो तारीख को तीन बजे से सात बजे के बीच में आप इसको लॉक कर सकते हैं। तो ये दोनों टेप्स पर आपको कोई किसी प्रकार का एक्शन नहीं करना है अभी। इसके बाद में आगे रीसेट रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन आता है। तो ये रीसेट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन ऐसा होता है कि मान लो किसी स्टूडेंट ने फर्स्ट राउंड में ओनली ऑल इंडिया की सीट ही भरी है, उसने डिम्ड नहीं भरा है, लेकिन सेकंड राउंड में ये चाहता है कि ऑल इंडिया की सीट तो उसको मिली नहीं, वो डिम्ड भी लेना चाहता है, तो उसको दोबारा रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन एक ही बार होगा। तो वो यहाँ रीसेट ऑप्शन को यूज कर सकता है कि मैं ऑल इंडिया के साथ साथ डिम्ड भी लेना चाहता हूं। तो सेकंड राउंड में जिन कैंडिडेट ने ऑल इंडिया के लिए अप्लाई किया है और वो डिम्ड के लिए भी लेना चाहते हैं, तो ये रीसेट रजिस्ट्रेशन उनके लिए है। लेकिन ध्यान रहे कि ये एक ही बार यूज होगा, एक ही बार रीसेट होगा ये रजिस्ट्रेशन। उसके बाद चेंज पासवर्ड का आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और फिल करने के बाद में लॉग आउट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरा का पूरा प्रोसेस था जो मैंने आपको बता दिया है। चॉइस फिल किस प्रकार से करनी है, किस प्रकार से आपने ऑर्डर देना है और किस प्रकार से ऑर्डर देने के बाद में ये कोई दिक्कत ना हो। दूसरी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूं, इंपॉर्टेंट बात, कि चॉइस फिलिंग में आपको कोई प्रॉब्लम आ रही, कॉलेज को कैसे भरें, पहले कौन सी कॉलेज भरें, उसके बाद में कौन सी कॉलेज भरें, तो इसके लिए मैंने ऑल इंडिया की बुक में लास्ट पेज में college wise preference wise college दे रखी है, टॉप से लोवेस्ट के क्रम में उनकी फीस भी मैंने वहां दे रखी है। उसके बाद में कौन से ईयर में वो इस्टेब्लिश हुई हैं वो भी दे रखा है, कौन से स्टेट में है, टॉप से लोवेस्ट के क्रम में, ये सब कुछ बता रखा है। तो चॉइस फिल करते समय आप उसकी हेल्प ले सकते हैं, आपको कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद में जो बाकी स्टेट की है, सेंट्रल पूल की है, ऑल इंडिया के अलावा डिम्ड की है, ये सारी ऑल इंडिया की बुक में ही दे रखी है, तो आप वहां से हेल्प ले सकते हैं। इसके अलावा सेंट्रल पूल की, ओपन स्टेट कोटा की भी बुक तैयार कर रखी है, आप इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी website W W W dot chopra Education dot com से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि मैंने इसमें काफ़ी समय वेस्ट करके ये एक एक्यूरेट चॉइस फिलिंग बनाई है। तो चॉइस फिल आप इसकी सहायता लेके कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।